हमारे इंडिया में एक ब्रीड साइबेरियन हसकी बहुत जादा ट्रेंड कर रही है इसलिए मेरी काफी सारी वीडियो उसी रिसर्च पर आधा रहेता हैं बट आज से हमारे चैनल पर आपको एक और ब्रीड काफी जादा दिखने वाली है जहां से हम शुरू कर रहे हैं ताट कर सके तो ऐसी कि एक ब्रीड है जिसे हम बुलाते हैं चाओ चाओ अब बहुत लोगों का मेंको मेंसेज आता है काओ काओ लिखा होता है क्याओ क्रोड लिखा होता है अब अब मैंने इसको स्पेशली यू चुना इस वीडियो के लिए बिक्स यह अपनी ब्रीड को इतने ब इप्रेसेट कर रही है अप सबको बता है कि अब तरह का है अब बी होते हूं चाओ चोनесक जो मतर पसे हमज़ा हैं ऑर आईज की बात करें तो यह मैंणम का क्लर हम ऑफ वाइट संग वह बहुता हैं क्रीम भेक्म उल सकते हैं और इसको छोड़ के जो इस प्रिड में आते है वह आते है प्योर वाइट सेमी वाइट में इससे थोड़ा जादा वाइट होगा यह क्रीम तरफ आचुकी है ठीक है और इसके भी और साथ ही साथ उसके बाद रेड़िश कलर भी आता है जो अल्यका से रेड़िश ब्लैकिश्टोन आती है मेपल कलर भ अब अगर हम ब्रीड की बात करें तो यह थोड़ा टेंपरामेंटल ब्रीड है कई बार मैंने देखा है अगर आपका एक लाइस्टाइल ऐसे का है कि मैं सुबा चल जाता हूं जी नौ बजे और रात को वापिस आता हूं साथ बजे छे बजे पांच बजे वोड़े आप अ एक कमपैनियन चाहिए इवन इट कुट भी इन फॉर्म ऑफ अनदर डॉग अगर आपके पास दो डॉग है शी कुट भी दे फर्स वन और सेकिंड नौ दर थर्ड वन मतलब इसको अपने साथ एक डॉग्स का गुरूप मिया डॉग्स है इसके साथ और अगर आपके इस बिलेफ अलोन हर आपके डॉग के साथ कोई रहे तो अच्छा रहता है पथा चाओ-चाओ इस चीज को थोड़ा जादा मान जाते हैं तो इनको हमेशा आपने साथ कोई चाहिए फॉर्स केस सेकेंड केस जिसमें आप चाओ-चाओ नहीं रख सकते हो इस दगेस जहां पे इस बिल्कुल साफ आँके डिखाई देंगी लिगर हो नतिंगा बिल्कुल साफ कोई आपको एक्स्ट्रा मास वगरा नहीं दिख रहा राइट चैरी आई में क्यों आँक की पलके होती है उसमें मास बढ़ जाता है मास बाहर को आ जाता है एंड इन मेनी मेनी केसे इस आफ स होता है कि आँक से दिखना पपी को बंद हो चुका है तो यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम है अब यह प्रॉब्लम क्यों होती है अगर आप लोग ध्यान नहीं देरे अपने डॉग की तरफ अब इसके solution क्या है अपने डॉग की प्रॉपर टेक केर आप अपने डॉग को बा राउंड बली जो डॉग के लिए स्पेशल होती है जो नॉमल हमारी सिजर्स आती हो आगे से राउंड होती ताकि आप इनको यूज करते करते कहीं हर्ट ना कर दो काट ना दो इनको लगना जाए वो तीखा वाल एंड उससे हलका हलका इसकी आंख के पास के जो बाल है जो आँखों में जा सकते हैं वो काट दो तो क्या है उसके आँखों में बाल नहीं जाएंगे प्रॉब्लम नहीं आएगी एंड जैसे ही बाइचांस अगर रेटनेस दिख गई पानी निकलता दिख गया गबराना नहीं है आसके और इसका बहुत अराम से सल्यूशन है और इसक अब जाएग कोई डॉग नहीं है सारे डॉग्स को बहुत अच्छी केर चाहिए डिजर्फ करते हैं सारे डॉग्स बठाव भी जोटी रफन टफ डॉबर मैं ज्यादा देखने की जरूरत नहीं है ठीक है अपने में मस्ते को इंटेंशन वाली बात नहीं है ठीक है वैसे हम और आज यह मारा बच्चा ऐसे पुगना हैं यह यह और आज हमारे प्रपपाजी के बास जारा जो मारे पास सपेशली ब्लुद्याना से अ 사고 बिलावर सिंग जी भी आई हमारे पास लुद्याना से यह प्ल्यूद्यासर इंग बाध बात हो रही थी फाल में अबर तीन दिन आप मदर्ब हैं दो बहुत सुन्दर है तो इंससे फुर eyelashes पीमेल, में ख़िया चाँड़ी मों चप संधूनर है सब् तो गंटे लग जाएंगे लो ध्याना पहुंचने में भी ही चाहिए तेजस मैं चलो इंदी एंड में आपको बोल दिया था कि मैं आ रहा हूं को फिर पाजी कहते कि चलो कोई ना मेरी घर बात हो गई है आप कल का बना लो एंड कल का होते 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 हैं आज परसों हो गया है एंड चौत भी हो जाना था अभी रात के दस बजे आपको उल्टा दिख रहा होगा दस बजे दस बजे के आठ मिनिट हो चुग है और पाजी यहां जलंदर वेठे हैं एंड बहुत एक्साइटमेंट लेवल आपका हाई र पाजी आपको इन देखे रहा है वेठेट लेजाना पड़ के पाजी आपको पुट्टी पुट्टी हालता अब अगा भी आप आज तो बच्चा आपकी घर का खाना खाये गा एक्षा एक्षा लिए बहुत अच्छा लगता है जो एक्साइटमेंट लेवल बढ़ जाता है जाब है आपको पाज़ और अपने आपने पपी को साथ में अपने लेकर आना है बट चलो यह मेरी वाद होगी आप बताओ प्लान कैसे हुआ पलाओ बड़ारी न पान रहा है दो बहुत बहुत खेड़ कि थे लेगिता चलो चौशा लेलन है न तो भी अश्च यहा लेगन अब पदा किता है तो अनवाल की था इता है यह बच्ची पर हमारे प्रभ पजी का नाम है इदा इम अधियो करना यह जो पूच्छा घौ चाओ-चाओ-चाओ-जो अब इसे आपको हमारे चानल पे काफी दिखने वाले है इंगिर यह एक ऐसी अंडरेट इंडरेट वरीडा क्यों है, because सबसे पहली बात, they are very lovable मैं एक बात हमेशा कहता हूँ कि मैं breed को हमेशा behavior type से जानता हूँ, rather than कि हाँ, ये बड़ी study है, flexible है, and ये कुपती पात्ती बहुत है breed, ठीक है, that's fine, that's one thing physical aspects अलग हो गए, एक behavioral aspect होता है, अब जैसे मेरे German Shepherds है, वो मेरे लिए बहुत ज्यादा possessive है, but अगर सामने कोई भी आएगा, उनको फाड़ देंगे, right, ये behavior है उनका, मेरे huskies है, वो बहुत ज्यादा कभी-कभी emotionless हो जाते है, मेरे golden rivers है, वो बहुत ज्यादा over excited रहते है, कोई भी घर में आएगा, उनसे प्यार करने लग जाएगा, उनको ऐसे मिलेंगे जैसे पिछले जन्न में उनसे बिछड़े वो होते हैं, ये हर एक breed अपना-पना behavior represent करती है, and चाओ-चाओ एक ऐसी breed है, ये आपके घर की रखवाली भी करेगा, इसको देखके लोगों की कहना निचिए, फटेगी भी, but the thing is that, ये इतने कडली हैं, घर पे रखने के लिए, क्यूट, कडली, एक तब fluffy-fluffy होते हैं, जिस वज़ा से पाजी ले रहे हैं हमारे बच्चे को, तो ये breed आपका ये वाला चीज पूरा कर देगी, अगर जैसे आप सपोस्पोस घर पे रहते हो, and you need like someone, आपके साथ बेट पे सोए, squishy-squishy, soft-soft, teddy bear type, तो ये बच्चा आपके लिए है, हाँ, guarding भी करेगा, and इसकी जो look बन जाएगी, बाद में जाके, वो एक fierce look भी देगी, किसी को भी सामने, अगर ये किसी के आ जाएगा, तो हाँ, एक हद तक डरा देगा, so this is it, this video, for chao-chaos, and उमीद है, that आपको अब इस च trust here, and like, and people want some research done in this breed, so I'll definitely go for it, but thank you very much, watching this video, Malaparappa, जी, आपको भ़प बहँ wonderful, thank you, and good congratulations, and good congratulations, and Dilavar Paji, आप को, आप specially आयाया है, माह से राक को इतने मिलने के लिए आप जाने के लिए ये अपी जाने के लिए पाटी आप जैने डिए, जाल में एक हँए, ग्लुमें और इस चला थांक्यू बेरी मच्च फिर आगी वीडियो में मिलना तो आतो होगी खादे बंद करते